नमस्ते किसान भाईयों, स्वागत है आप सबी का दूमदा मेरी कल्चर में आज हम लेसुन की वेराइटी उटी के बारे में बात करेंगे क्योंकि उटी लेसुन की फसल से किसानों को जो सामानी लेसुन होती है उससे अधिक मुनाफ़ा फाइदा होता है इसलिए किसानों का रुजान उटी लेसुन की तरफ हमारे एरिया में भी बढ़ा है हाला कि पिछले साल उटी लेसुन का बीज काफी महंगा होने के कारण किसानों को इतना फाइदा नहीं हुआ जितना होना चाहिए था परन्तु इस बार उटी लेसुन का जो भाव रहा है वह 9,000 से लेकर 12-13,000 तक किसानों को उटी का बीज मिल रहा है तो इस बार किसानों का रुजान इस तरह बढ़ गया है अब हम उटी लेसुन की बुआई के बारे में बात करें तो इसकी बुवाई सितंबर महीने में सुरू हो जाती है इसके starting first week से ही इसकी बुवाई करना लोग सुरू कर देते है बुवाई है जो सितंबर महीने में सुरू होती है परन्तु किसानों को बीच 15 से 20 दिन पहले ही खरीद लेना पड़ता है क्योंकि इस बीच जब खरीदते है तो वह क्या गिला रहता है उसे 10-15 दिन कम से कम सुकाना ही पड़ता है तब जाकर वह तयार होता है परन्तु अब हम बीच की बात करें तो हमारे एरिया में क्या किसानों के पास यह समस्या रहते हैं कि किस विराइटी का बीच खरीदे और किसा बीच करीदे कि उनकी उत्पादन समता जो नॉर्मल सामान यह 15-20 कुइंटल के बीच आती है प्रती भिगा तो उतनी आये तो इसके लिए कि एरिया में एक ऊटी लैसुन की देखोवाई कम होती है और स्टार्टिंग सी इसकी के çek खरीदे तो इसके लिए छंप एसके लिए मैं बताना चाहता हूं कि मैं पिछले तीन साल से उपढ़ी लैसुन की क्यूती कर रहा हूं तो इसके आदार पर मैं अपना एक्स्पिरेंस आपको बताना चाहता हूँ कि आपको किस परकार का बीज खरीदना चाहिए और बीज कितने तक आपको किस रेड में और कहां से मिल सकता है इसके जानकारे भी आपको दूँगा अब हम उटे के बीज के मात्रा की बात करें कि किसानों को एक बीजा के लिए कितना उटे का बीज लेना पड़ता है तो वह उसकी साइज पर डिपेंड करता है कि हम किस साइज का माल ले रहे हैं अगर हम बड़ी साइज का माल ले रहे हैं तो दो क्विंटल प्रति विगा के इसाब से अपने को लेना पड़ता है और यह सुकाने के बाद का वेट है कि 10-12 दिन उसको सुकाया और उसके बाद जो वेट आता है उसके इसाब से दो क्विंटल प्रति विगा बड़ी साइज और अगर हम मीडियम साइज लेते तो यह ए लेट रहता है उस हिसाप से अपने को आपने को मिस्त रति विगा चाहिएeline सब्सक्राइब एक बात करें एक धान को लेना चाहिए कच्चा बीज जो आता है तो वह क्या अपन जिस टाइम लेते हैं उसी टाइम कटे में से बदबु मारता है या फिर उसमें से हरी कलिया निकलती है यह उसके पहचान होती है तो आप बीज लेते समय इस बात का ध्यान रखे कि कच्चा बीज नहीं होना चाहिए उटी लेसुन का जो बीज लेते हैं उसे 10 से 12 दिन तक अपने को सुकाना चाहिए और बोने से पहले बीज का उप्चार करना जरूरी होता है क्योंकि बीज उप्चार से उसमें क्या फंगस आ जाती है जब अभी क्या बारिस का मोसम चल रहा है बारिस के मोसम में सबसे बड़ के लिए कहीं दवाईया भी आती है मार्केट में तो हमें बीज उप्चार करना चाहिए बोने से पहले किसान भाईयो बीज बोने से पहले आपको और किसी दवा उप्चार करे ना करे फंगी साइड का उप्चार तो करना ही चाहिए क्योंकि इसमें फंगस लग जाता है तो इतना थोड़ा बहुत तो करना पड़ता है और बीज उप्चार तो अपना को सभी फसलो का करना पड़ता है और अधिक जानकरी के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें